आज का session. जो लेट हैं वो लेट होने दो, क्योंकि लेट लोगों का कुछ नहीं कर सकते। हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक percentage. हेडिंग डाल लीजिए। समय एक एक सेकंड कीमती है, आप भी जानते हैं, तो उस कीमत का अंदाज होना चाहिए। प्रतिशत, नाम से पता लग रहा है, प्रतिशत एक चैप्टर नहीं, एक सिंबल है। सिर्फ एक सिंबल पर पूरा चैप्टर डिपेंड करता है। एक सिंबल आपको पता होना चाहिए कि ये प्रतिशत का मतलब क्या है। प्रतिशत, शत मतलब होता है सौ, पर मतलब होता है, जानते हैं ना, प्रति किलोमीटर पर, पर का मतलब होता है डिवाइड। यानी कि अगर मैं एक प्रतिशत के सिंबल की बात करूं तो प्रतिशत का सही मतलब सिर्फ एक बटे सौ ही है। मेरी बात समझ में आ रही है? क्योंकि यह एक क्या है, यह एक सिंबल है जिसको हम चिन्ह कहते हैं, जिसके द्वारा हम प्रतिशत को लिखेंगे। प्रतिशत का मान होता है एक बटे सौ। क्या वाकई में सर ये वही वाली बात हो गई क्या कि वास्तव में प्रतिशत का मान एक बटे सौ होता है? जी हाँ, ये जो प्रतिशत है ये सौवां हिस्सा है। क्या मैं सही बोल रहा हूं? यस, किसी भी चीज का सौवां हिस्सा। वाओ, यानी कि अगर हम बीस परसेंट लिखते हैं तो क्या हो जाएगा ये, यानी कि बीस सौ का कौन सा हिस्सा है निकाल सकते हो। बीस परसेंट अगर आप लिखते हो तो कुल मिलाकर कुछ नहीं लिखना, सौवां हिस्सा। बीस सौ का कौन सा हिस्सा है? एक हिस्सा है पांच का। सौ का बीसवां हिस्सा या पांच का एक हिस्सा, ऐसे भी बोल सकते हैं। सौ का बीसवां हिस्सा, पांच का एक हिस्सा। अगर मैं कहता हूं कि कोई भी चीज जो होती है, जैसे कि हम बोलते हैं percentage, percentage मतलब होता है एक बटे सौ, ये मैंने अभी आपको बताया। यानी कि नाम ही percentage सौ है, सौ परसेंट के रेस्पेक्ट में ली जाती है कोई भी चीज हो। तो अगर मैं आपसे बात करना चाहूं कि गुरुजी जब आप ये कह रहे हो कि percentage बराबर एक बटे सौ होता है, तो आपसे मैं पूछूंगा कि ये क्या है? ये तो percentage है, ठीक है। और फिर ये क्या है? ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा तो फ्रैक्शन है, भिन्न है। हाँ या ना बोल दो एक बार आप, हाँ या ना बोल दो, क्योंकि तभी समझ पाओगे। छोटी छोटी चीजें होती हैं जिनको समझना जरूरी है। मैं अगर आपसे बात करता हूं कि ये तो percentage है, एक बटे सौ क्या है, ये तो फ्रैक्शन है। अब आगे की डिस्कशन करेंगे, आगे का पॉइंट डिस्कस करेंगे, काफी शानदार पॉइंट होने वाला है। देखिएगा जरा, समझने की कोशिश करना कि ये तो फ्रैक्शन है, ये तो percentage है। मैं आपसे कहता हूं कि जो चीज मैं कहता हूं कि मुझे पूरा भाग चाहिए, पूरा भाग, मुझे पूरा भाग चाहिए, यानी कि मुझे कोई भी चीज का फुल पार्ट चाहिए, फुल पार्ट। तो एज ए percentage क्या होगा वो, एज ए percentage क्या लिख सकते हो आप, और एज ए फ्रैक्शन क्या लिख सकते हो, बताइए। सिंपल सोच लेना चाहता हूं आप लोगों की, क्योंकि बहुत छोटी छोटी चीजों से मैं एक ऐसी चीज बताऊंगा शायद उसके बाद कभी percentage निकालने में दिक्कत ही ना आए। एक बार सोच के बताइए आप, जल्दी से बताइए।
तो मैं percentage में अगर कोई पूरा पार्ट लेना चाहता हूं तो मैं क्या कहूंगा, यार ये पूरा केक चाहिए मेरे को। यानी कि मैं अगर math का अध्यापक हूं और आप एक math के स्टूडेंट हो तो आप ये क्या कहोगे, ये मुझे हंड्रेड परसेंट दे दे। मैं उसको ये नहीं बोलूंगा कि मुझे पच्चीस परसेंट दे या सौ परसेंट दे, नहीं, मेरे को पूरा चाहिए तो मैं क्या बोलूंगा, मुझे हंड्रेड परसेंट दे दे। मैं उससे कहूंगा कि भाई मुझे तू कोई भी चीज दे रहा है, मुझे तू हंड्रेड परसेंट दे दे, मुझे नहीं मतलब है किसी भी चीज से, ठीक है। तो आपने क्या किया, जो फुल पार्ट है उसको हंड्रेड परसेंट काउंट किया कि भाई मेरे को तू हंड्रेड परसेंट दे दे चीज का। तो फ्रैक्शन में क्या होगा, फ्रैक्शन में क्या बोलते हैं, फ्रैक्शन तो एक हिस्सा है, फ्रैक्शन तो एक भाग है। सबसे बड़ी चीज, सबसे बड़ा फ्रैक्शन एक होता है अगर उचित फ्रैक्शन की बात की जाए, क्योंकि उचित समझ रहे हो ना, उचित और अनुचित, एक हमारा उचित फ्रैक्शन में आता है, एक के बड़ा हो जाएगा तो वो अनुचित बन जाएगा, इंप्रॉपर फ्रैक्शन बन जाएगा, उसका कोई लेना देना है नहीं। तो हम यहां कहेंगे कि फ्रैक्शन में वो चीज एक होती है। सिंपल सा लॉजिक है कि अगर मैं हंड्रेड परसेंट की बात करूंगा तो वो एक फ्रैक्शन के बराबर होगा और ये दोनों आपस में बराबर हैं। जी हां, दिक्कत क्या है, अगर मैं भाग की बात कर रहा हूं तो एक है और percentage की बात कर रहा हूं तो सौ परसेंट है। अगर मैं बोलता हूं आधा भाग मेरे को चाहिए तो आप क्या कहोगे, पचास परसेंट। मैं कहूंगा कि मेरे को एक चौथाई चाहिए तो आप क्या कहोगे, पच्चीस परसेंट। तो आप इसी हिसाब से तो बोलोगे, यस या नो में जवाब दे दो। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, आया भी तो इसी से ही है ये चीज। कैसे आया सर, एक बार दिखाओ तो सही आप हमें। मैं लिखता हूं percentage बराबर एक बटे सौ, तो क्या मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूं? हाँ, जब सौ का क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो यही तो आ रहा है, हंड्रेड परसेंट बराबर एक। यस या नो? मजा आ गया। तो यहां तक चीजें छोटी छोटी हैं लेकिन बहुत बड़ी भी है। अभी तो बहुत आसान लग रहा होगा, अरे सर क्या पढ़ा रहे हो, लेकिन शुरुआत तो ऐसी होनी चाहिए जिससे कि चीजों को रिलेट कर पाओ। ठीक है माय डियर स्टूडेंट। हाँ, बहुत लोगों को यह सब पता भी होगा और खींच के लाइक भी नहीं कर रहे हैं फिर भी, तो पता होने दो, क्योंकि यहीं से ही चीजें शुरू होने वाली है मेरे लिए भी और आपके लिए भी। चलिए शुरुआत करते हैं आज की। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जो मैं ये टेबल बना रहा हूं, इस टेबल को रात को चाहे दो घंटे पढ़ाई करो, चाहे वो दस घंटे पढ़ाई करो, मुझे नहीं मतलब है, कल ये टेबल आपको पता होनी चाहिए। आज के लिए चल जाएगा, कोशिश करूंगा क्लास में याद कराने की, लेकिन ये चीज याद रख लेना कि अगर ये पढ़ लिया आपने तो आने वाली अर्थमेटिक में सुधार आ जाएगा, और ये नहीं पढ़ा तो सब कुछ सब खत्म है, ये समझ लो। तो समझ लो कि ये कितनी जरूरी चीज है जो मैं अब आपको पढ़ाने वाला हूं और आपको मैं लिखाने वाला हूं। मैंने कोई भी चीज कहा हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट का फ्रैक्शन वाला पार्ट होता है वन।
सारी चीजें बताऊंगा, पहले जो मैं लिखा रहा हूं वो लिख लो, सिर्फ और सिर्फ। मैंने आपके सामने लिख दिया हंड्रेड परसेंट, पचास परसेंट, टेबल बनाते जाओ हाथ के हाथ, फिर बाद में फिर लोड आएगा आपके ऊपर, एक बटे दो। मैंने लिखा फिर उसके बाद पच्चीस परसेंट, तो इसका भी आधा मैंने कर दिया एक बटे चार। सर ये कैसे कर रहे हो आप, ये बता दो बस एक बार। तो इसका प्रोसेस समझ लो, प्रोसेस बेहद आसान है, है ना, प्रोसेस समझ लेना। अभी मैं अच्छी percentage भी लिखाऊंगा, बुरी भी लिखाऊंगा, सारी लिखाऊंगा। प्रोसेस कुछ भी नहीं है, सौ परसेंट है। अभी मैंने बताया ना percentage का सही मतलब होता है सौ गुणा एक बटे सौ, ये आपका होता है वन। ये सबको आता होगा, मुझे पता है। थोड़ा ये बोरिंग लग सकता है काफी सारे विद्यार्थियों को जिनको आता है, लेकिन मैं ये कहूंगा कि कुछ ना कुछ नया आएगा ही आएगा, क्योंकि मेरी क्लास है ये, है ना, थोड़ा ध्यान रखना बस, कुछ ना कुछ बीच में नया आने वाला है, शुरुआत ऐसी होगी लेकिन। तो ये सारी चीजें हैं। अब फटाफट से लिख देता हूं, बीस परसेंट एक बटे पांच कैसे हुआ, कारण वही है, बीस बटे सौ, आप जानते हैं बीस से काटूंगा सौ को पांच बार जाएगा। अगर मैं एक बटे छह की वैल्यू निकालना चाहूं तो कितना होगा बताइए। तो कुल मिलाकर बात यह है कि आप किसी भी percentage को फ्रैक्शन में बदलने के लिए, percentage को फ्रैक्शन में बदलने के लिए एक बटे सौ का गुणा करते हैं और फ्रैक्शन को percentage में बदलने के लिए सौ का गुणा करते हैं। सौ बटे एक लिख लीजिए। ये रटने वाली बातें हैं, कोई मतलब नहीं है इन चीजों का, लेकिन फिर भी हम बता देते हैं क्योंकि हर एक स्टूडेंट को नहीं पता है ना ये चीज, इसलिए ठीक है। तो यहाँ एक बटे छह है। सर एक बटे छह को percentage में कैसे बदलूं, मेरे को तो नहीं आता है। कोई बात नहीं, ये आना होगा, आपको बहाने नहीं चलेंगे, अब बहाने बनाने बंद करो। मैं सिंपल सा लॉजिक बताता हूं इसका क्या प्रोसेस है percentage में बदलने का। तो प्रोसेस सुन लीजिए। एक बटे छह आपका भ-, ये क्या है, ये percentage लिखा हुआ है या फ्रैक्शन लिखा हुआ है, आप खुद बताइए, ये percentage लिखा हुआ है या फ्रैक्शन लिखा हुआ है। तो देखिएगा जरा, इंटू सौ कर लें, इंटू सौ कर लें, ठीक है। तो सौ बटे छह करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो से करेंगे पचास बटे तीन, बस पचास बटे तीन। तो मैंने इसको लिखा सोलह तिया अड़तालीस और दो बटे तीन, तो सोलह सही दो बटे तीन आ गया आपका। छोटी छोटी चीजों को ध्यान में रखना है कि ये सोलह सही दो बटे तीन है, सबको पता होगा, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूं, जरूरी है।
सोलह सही दो बटे तीन percentage. बहुत प्यारी चीजें होने वाली है, थोड़ा सा सब्र कर लेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा। यहां तक कोई दिक्कत है क्या आप लोगों को, ये बता दो बस। यहां तक इस प्रोसेस में कोई दिक्कत? अगर मैं इस प्रोसेस को पूरा राइट डाउन कर रहा हूं तो आप में से किसी को कोई परेशानी है क्या? आपको एक सिंपल प्रोसेस समझ में आ रहा है कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि यार percentage से फ्रैक्शन कन्वर्ट कर लो या फ्रैक्शन से percentage कन्वर्ट कर लो, प्रोसेस बिल्कुल वाइस वर्सा है कि अगर आप percentage से फ्रैक्शन कन्वर्ट करोगे तो बटे सौ करना पड़ेगा और percentage से, फ्रैक्शन से percentage लेकर आओगे तो गुणा सौ करना पड़ेगा। सिंपल सा लॉजिक है दोस्तों।